दर्शक हो, अभी हमारे साथ अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के संस्थापक संगठन आदरणीय श्याम मानव सर है और श्याम मानव सर से हम वो चंद्रग्रहण सूर्यग्रहण से बारे में बात करने वाले हैं। ग्रहण के बारे में जो अभी अंधविश्वास फैल गया है तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
ग्रहण के बारे में अलग अलग अंधविश्वास मैं बचपन से सुनते आया हूँ। जैसा कि ग्रहण के समय में अगर हमने कपड़े पहने हैं तो वो कपड़े बाद में पहनने नहीं हैं, क्योंकि उसमें कुछ गलत किरणें आती है। और वो गलत किरणें हमने नहीं पहनने चाहिए, उसके बहुत दुष्परिणाम होते हैं, इसलिए ये कपड़े किसी को भिखारी को दे देने चाहिए। यानी कहने का मतलब ऐसा है कि आप पर परिणाम होता है, आम आदमी पर परिणाम होता है, लेकिन भिखारी पर परिणाम नहीं होता है। और उन दिनों में बड़े पैमाने पर ये सब कपड़े, सब जो बाद में ग्रहण होने के बाद में उनको हाथ भी नहीं लगाते थे और वैसे के वैसे लट से उठाकर या किसी चीज़ से उठाकर उनको दे देते थे। दूसरी ये कल्पना है कि जो भी खाना वगैरह खाना है वो ग्रहण के पहले खा लो। ग्रहण के समय में कुछ खाना नहीं है, कुछ पीना नहीं है। कुछ भी आप खाते हो पीते हो तो उसमें कुछ ऐसी रेज जाती है कि जिसके कारण आपका, आपके शरीर पर उस विपरीत परिणाम होता है। अभी ये तो केवल नीरा कोरा अंधविश्वास है, कोई गलत किरणें आती नहीं है। जो भी किरणें आती है वो सूरज के ओर से ही आती है। चाँद तो कोई खुद की किरणें निर्माण करता नहीं है, इसलिए चाँद पर से जो रिफ्लेक्ट होकर यहाँ प्रकाश आ रहा है वो अगर प्रकाश पृथ्वी पर नहीं पहुंचेगा तो उससे कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। एक एक अच्छी चीज़ है, देखने लायक चीज़ है, बहुत सुंदर दिखता है तो देखिए और उसको एंजॉय कीजिए मस्त अच्छे ढंग से। इसके अलावा बाकी के सब अंधविश्वास, उसको कोई साइंटिफिक आधार नहीं। केवल जिन दिनों में हमको इनका रिलेशन समझ में नहीं आता था, ये क्यों होता है इसकी जानकारी नहीं थी, उन दिनों में जो भी इन इंसान ने उसका दिमाग जो कुछ उसने चलाने का प्रयास किया उसके आधार पर निर्माण हुए हुए ये अंधविश्वास है, वो आज के ज़माने में हमने छोड़ देने चाहिए। इसमें एक बहुत बड़ा अंधविश्वास है, वो ये है कि ग्रहण के समय में अगर कोई स्त्री गर्भवती है और वो अगर कोई चीज़ काटती है, जैसे सब्जी काटती है, कोई चीज़ काटती है, तो उसको जो बच्चा पैदा होगा उसके शरीर पर उस ढंग के निशान बनेंगे, काटने के निशान बनेंगे। जब मैंने अंधविश्वास का काम 1982 में अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के जरिए शुरू किया, मैं करीबन भारत के 50 यूनिवर्सिटीज़ में गया व्याख्यानों के लिए। जहाँ भी मैं व्याख्यान के लिए जाता था हमेशा जानकारी निकालता था कि मेरे विषय में, यानी अंधविश्वास के से, अंधविश्वास इस विषय से जो जो विषय रिलेटेड है उसमें क्या-क्या संशोधन हुए। तो मैं कर्नाटक गया, बंगलोर गया, वहाँ पर मैंने जानकारी निकालने की कोशिश की कि इस विषय के बारे में किन किन लोगों ने संशोधन किए हैं। एक प्राध्यापक ने, सोशोलॉजी के प्राध्यापक थे, बड़े उत्साह से उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ एक विद्यार्थी ने पीएचडी की है, विद्यार्थिनी ने पीएचडी की है और उसको पीएचडी मिली है, ग्रहण के बारे में पीएचडी मिली है। मुझे थोड़ा अटपटा लगा कि विषय है सोशोलॉजी, पीएचडी उस विषय में और ग्रहण के बारे में कैसा। फिर मैंने उनसे और जानकारी लेनी चाहिए तो उन्होंने वो थीसिस मंगवाया। थीसिस ऐसा था कि ग्रहण के दिनों में अगर कोई स्त्री, गर्भवती स्त्री खासकर, अगर कोई चीज़ काटती है, सब्जी वगैरह काटती है, तो उसके बच्चों पर उस ढंग के निशान आ जाते हैं। मुझे बहुत उत्सुकता निर्माण हुई। मैं पूछ रहा था उनको, बहुत अलग पूछ रहा था और मुझे बता रहे थे वो बहुत अलग था, एग्जैक्टली अपोजिट था और उसको पीएचडी मिल चुकी थी। मैंने फिर जानकारी के लेने के लिए वो थीसिस की बारीकियों से बारीकियों से अध्ययन किया तो मुझे पता चला कि डाटा ऐसा लिया गया था कि जिन लोगों के यानी बच्चों के शरीर पर इन ढंग के निशान हैं, सबसे पहले वो डाटा इकट्ठा किया गया, फिर उनके माओ को, ग्रैंड मदर्स को पूछा गया और उन सब स्त्रियों ने कहा कि हाँ, हमने ग्रहण के समय में कुछ काटा है इसीलिए ऐसा हुआ है, और उसके आधार पर वो पीएचडी मिली। अब तो ये टोटली साइंटिफिकली गलत डाटा था, क्योंकि जिनके शरीर पर ऑलरेडी इस ढंग के निशान हैं उनके माओ को पूछा जाया पूछा गया, ग्रैंड मदर्स को पूछा गया, बात बहुत पुरानी थी, उनके ठीक ढंग से ध्यान में नहीं आता था। मुझे ये भी पता चला, जब बहुत बारीकी से मैंने जानकारी निकालने की कोशिश की तब ये भी पता चला कि कई माओ ने ऐसा कहा था, हमें याद नहीं लेकिन शायद हमने ऐसा किया होगा, गलती से किया होगा, इसीलिए हमारे बच्चों पर इस ढंग के निशान आए हैं। यानी उनके खुद के अंधविश्वास होने के कारण उन्होंने जो कुछ बोला उसके आधार पर इस विषय में पीएचडी दी गई। हालांकि देखा जाए तो आप ग्रहण के दिनों में क्या करते हो, इससे कोई फर्क ह्यूमन के जीवन में, मानवीय जीवन पर नहीं होता है, ना गर्भवती स्त्री पर होता है, ना बच्चों पर होता है। ये कोरे अंधविश्वास, अंधविश्वास, केवल अंधविश्वास है और कुछ भी नहीं है।
अभी चंद्रग्रहण सूर्य ग्रहण के बारे में जो अभी आपने कहा है, तो आप आम जनता को, आम सर्वसामान्य जनता को क्या संदेश देंगे आप?
मैं केवल इतना ही कहूँगा कि ये बहुत अच्छा फेनोमेना है। इस समय में अध्ययन करने के लिए साइंटिस्ट को अच्छा अवसर मिलता है। हम आम आदमियों को एक अच्छा दृश्य देखने का अवसर मिलता है।
उसकी सुंदरता को बहुत अच्छे ढंग से एंजॉय कीजिए। और इस बहाने ग्रहण क्यों हुआ है, अगर उसकी हमको जानकारी साइंटिफिक पद्धति से नहीं है तो वो जानकारी प्राप्त कीजिए और मस्त एंजॉय कीजिए। आपका रोज का काम जिस ढंग से चल रहा है, जो आप खाते पीते हो सब हमेशा जैसा कीजिए। ग्रहण के कारण कोई भी विपरीत परिणाम मानवीय जीवन पर नहीं होते हैं, नहीं होते हैं। ये आज तक साइंटिफिकली बार बार प्रूव हो चुका है और मैंने भी ग्रहण के समय में कई बार खाया है। स्टार एबीपी न्यूज़ पर, यानी पहले नाम तब उसका एबीपी नहीं था, उस समय में हमने ग्रहण का एक प्रोग्राम किया था जो करीबन सात आठ घंटे चला दिल्ली में। तब हमने कुछ लोगों ने वहाँ ग्रहण के समय में खाया था, जबकि बहुत पंडित वहाँ इकट्ठा हुए थे, ज्योतिषी इकट्ठा हुए थे, और हमको तो कुछ हुआ नहीं, किसी को कुछ होता नहीं। बार बार तो हम करके देखें तो भी होने वाला नहीं है। इसलिए इन चीज़ों पर विश्वास मत रखिए और मस्त ग्रहण एंजॉय कीजिए।
अभी अलग अलग ज्योतिषी लोग जो बोल रहे हैं कि ये राशि वाले का भाग्य खुल जाएगा, इनका भाग्य अनलक्की हो जाएगा, ये चंद्रग्रहण बहुत ही डेढ़ सौ साल के बाद आता है, ऐसा कुछ बोल रहे हैं उन लोग। तो आपका क्या इस पे जवाब है?
नहीं, सीधी सी बात है कि ज्योतिष ये शास्त्र नहीं है। मैंने पहले ही आपसे कहा कि पहले जमाने में इस विषय का अभ्यास करते थे, उनको ज्योतिर्विद कहा जाता था, एस्ट्रोलॉजर्स कहा जाता था। सोलहवीं शताब्दी तक, यानी गैलीलियो हो, यूरेनस हो, या गैलीलियो हो, कोपरनिकस हो, या फिर नीरो हो, ये सब के सब ज्योतिर्विद माने जाते थे, एस्ट्रोलॉजर्स ही उनको कहा जाता था। उस जमाने में एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोलॉजी ये फर्क नहीं हो चुका था। गैलीलियो भी खुद होरोस्कोप लोगों के लगाता था, उसके आधार पर भविष्यवाणी करता था। कोपरनिकस भी करता था। आगे के कई बड़े-बड़े साइंटिस्ट जो आज जिनके हम नाम सुनते हैं, वो भी इस ढंग से भविष्यवाणी करते थे, क्योंकि उस जमाने में आम बात थी, भारत में भी और बाहर में भी। आर्यभट्ट है भारत का, पांचवी शताब्दी में, वो पहला व्यक्ति है भारत का जो कहता था कि सूरज ये बीच में होता है और उसके इर्द गिर्द पृथ्वी घूमती है और पृथ्वी गोल है। हालांकि उस जमाने में सब लोगों ने हंस दिया उसके ऊपर। उसके भी पहले एरिस्टार्कस ऑफ सेमोस, आज से 2250 साल पहले उसने कहा था कि पृथ्वी गोल है और वो सूरज के इर्द गिर्द घूमती है। तो ये सब ज्ञान होने के बावजूद ये सब लोग कुंडलियां लगाते थे, कुंडलियों के आधार पर भविष्य कहते थे।
सोलहवीं शताब्दी में गैलीलियो बहुत बड़ा ज्योतिर्विद माना जाता था, बहुत बड़ा, उस वक्त गणितज्ञ भी कहते थे, बहुत बड़ा गणितज्ञ माना जाता था। पूरे यूरोप में उसका बहुत एक साइंटिस्ट करके हवा था। गैलीलियो ने खुद ड्यूक फर्डिनांड की कुंडली उसके पास आई। ड्यूक फर्डिनांड बीमार था। गैलीलियो ने डिक्लेयर किया कि ड्यूक फर्डिनांड दीर्घकाल जीने वाला है, लेकिन गैलीलियो की कुंडली जैसे ही जाहिर हुई उसके पंद्रह दिन बाद ड्यूक फर्डिनांड मर गया। पूरे यूरोप को धक्का पहुंचा, यानी खास कर कर जो यूनिवर्सिटीज थी उनको धक्का पहुंचा कि गैलीलियो कैसा गलत हो सकता है। बार बार उस कुंडली का अभ्यास किया गया। कुंडली के आधार पर गणित सही था, भविष्य कहा गया वो सही था, लेकिन एक्चुअली ड्यूक फर्डिनांड मर गया। और दूरबीन का शोध ही गैलीलियो ने लगाने के बाद में और ज़्यादा ये अभ्यास, जो ग्रह गोलों का अभ्यास था वो ज़्यादा सटीक हो गया, ज़्यादा एक्यूरेट हो गया। और धीरे धीरे दो दो सौ साल में ये प्रवृत्ति बढ़ते गई, ये विचार बढ़ते गया कि शायद ये ग्रह गोलों का अभ्यास होता है वो बहुत सटीक होता है, बहुत एक्यूरेट होता है, बहुत करेक्ट होता है, बहुत महत्व का होता है, लेकिन उसके आधार पर जो भविष्यवाणी की जाती है, मानव जीवन के बारे में जो कुछ कहा जाता है, शायद उसको कोई मतलब नहीं है। और धीरे धीरे ये बात बढ़ते गई और 19वीं शताब्दी में ये दोनों विषय अलग अलग हो गए। एस्ट्रोलॉजी अलग हो गया, एस्ट्रोनॉमी अलग हो गया, यानी ग्रह गोलों का और ग्रह गोलों का मानवीय जीवन पर, पृथ्वी पर और बाकी सब चीज़ों पर जो परिणाम होता है, ये एस्ट्रोनॉमी हो गया विषय। ये एस्ट्रोनॉमी विषय आज दुनिया में हर विद्यापीठ में साइंस में सिखाया जाता है, चाहे वो फिजिक्स का भाग होता है, चाहे एस्ट्रोफिजिक्स का भाग होता है, चाहे वो स्वतंत्र एस्ट्रोनॉमी कर कर विषय होता है, लेकिन बहुत बड़े पैमाने पर सिखाया जाता है। लेकिन कोई भी साइंटिफिक विषय में या फिर कोई भी साइंटिफिक विद्यापीठ में एस्ट्रोलॉजी ये विषय सिखाया नहीं जाता है। तो जो भी एस्ट्रोलॉजी जिसको पहले कहा जाता था, जिसको मैंने ज्योतिर्विद कहा या फिर गणित कहा गया है, उस समय में जितना भी साइंस था वो पूरा का पूरा साइंस एस्ट्रोनॉमी में निकाला गया है। एस्ट्रोनॉमी में वो पूरी तरह से आ गया है। एस्ट्रोनॉमी इतनी एक्यूरेट है कि आज के ज़माने में पाँच हज़ार साल बाद किस सेकंड पर ग्रहण शुरू होगा ये हम कह सकते हैं, किस सेकंड पर ग्रहण खत्म होगा ये हम कह सकते हैं। ये गणित हमारा इतना सटीक है, इतना एक्यूरेट है, इसीलिए पृथ्वी पर से हमारा यान जाता है, चांद पर उतरता है, इंसान को लेकर जाता है और उसको वापस लेकर आता है। इसमें अगर फ्रैक्शन ऑफ सेकंड की भी गलती हो तो ये बात कभी नहीं संभव हो सकती थी। इतना एक्यूरेट उस विषय का अभ्यास आज हमारा है। लेकिन उसके आधार पर जो भविष्यवाणी कही जाती है उसको कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है। इसलिए ये ज्योतिषी जो कुछ कह रहे हैं, इनका कहना यानी जो केवल बरगलाना है, उसको कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है, उस पर विश्वास नहीं रखना चाहिए। केवल ये कहते हैं ना राशि हमारी होती है, ना कुछ होता है। राशि के अनुसार अगर हमारा जन्म हो और उसी के अनुसार अगर हमारा भविष्य तय हो तो फिर आपके और मेरे जीवन में करने लायक कुछ बचता नहीं है, क्योंकि ग्रह गोलों की दिशा तो बदलती नहीं है, वो तो वैसे ही चलने वाली है। मैंने कहा कि दस लाख साल बाद भी किस ढंग से वो ग्रह गोल चलते रहेंगे, आज हम कह सकते हैं। तो इसका मतलब हमारा और आपका जीवन निश्चित है, तुम्हारे मेरे जीवन में करने लायक कुछ भी बचता नहीं है। तो ये ग्रहगोल हमारा जीवन निश्चित नहीं करते हैं। मैं स्वामी विवेकानंद जी का एक वाक्य यहाँ पर कहकर रुक जाऊंगा। स्वामी विवेकानंद जी बहुत बड़े पैमाने पर ज्योतिष के खिलाफ बोलते थे। वो हमेशा कहते थे कि ग्रह गोलों का हमारे जीवन पर कोई परिणाम नहीं होता है, हमारा भविष्य ग्रहगोल निश्चित नहीं करते हैं। उनका एक प्रसिद्ध वाक्य है कि जब तक इस भारत के जवान लोग नसीब पर विश्वास रखेंगे तब तक भारत को कोई भविष्य नहीं है। नसीब पर विश्वास होगा तो आपका ज्योतिष पर विश्वास है, आपका ज्योतिष पर विश्वास होगा तो नसीब पर विश्वास है। और जब तक हमारा नसीब पर विश्वास रहेगा तब तक भारत कभी भी बलशाली नहीं बन सकेगा, ताकतवान नहीं बन सकेगा और महासत्ता बनने की तो बात छोड़ ही दीजिए।